नमस्कार, मैं दिव्या, स्वागत है आपका आज के इस रोजगार समाचार में। दसवीं पास उम्मीदवारों के लिए सरकारी नौकरी के बेहतरीन अवसर सामने आए हैं। दरअसल केंद्रीय रिजर्व पुलिस द्वारा SSC GD भर्ती के तहत CRPF में constable के पदों पर भर्ती निकाली गई है। यह भर्ती कुल तीन हज़ार तीन सौ सैंतीस पदों पर आई है। आवेदन करने की अंतिम तारीख इकतीस दिसंबर 2023 है। इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक website ssc.nic.in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से आवेदन कर सकते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं इस आवेदन के लिए लगने वाले आवेदन शुल्क के बारे में। तो इसके लिए उम्मीदवारों से सौ रुपये आवेदन शुल्क के रूप में लिए जाएंगे। हालांकि जो उम्मीदवार अपना संबंध एससी या एसटी कैटेगरी से रखते हैं या जो महिला उम्मीदवार हैं या जो एक्स सर्विसमैन हैं, उनसे किसी प्रकार के आवेदन शुल्क नहीं लिए जाएंगे। उम्मीदवार अपने आवेदन शुल्क का भुगतान भीम UPI, net banking, Visa, Mastercard, RuPay credit या डेबिट कार्ड किसी से भी कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे इस भर्ती के लिए उम्मीदवारों के योग्यता के बारे में। तो जो उम्मीदवार SSC GD constable के पदों पर भर्ती के लिए आवेदन करने की इच्छा रख रहे हैं, उन्हें किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड या संस्थान से दसवीं पास होना जरूरी है। इसके अलावा उम्मीदवारों के हाइट, वेट, चेस्ट और दौड़ आदि भी चेक किए जाएंगे। ये फिजिकल मानदंड की पूरी जानकारी नोटिफिकेशन में दी गई है। एक बार शारीरिक मानदंड अधिसूचना में जाकर जरूर देखें। आगे हम बात करेंगे इन पदों पर चयन किए जाने के बाद उम्मीदवारों के वेतनमान की। तो जिन उम्मीदवारों का चयन SSC GD भर्ती द्वारा होगा, उन्हें वेतन के रूप में इक्कीस हजार सात सौ रुपये से लेकर उनहत्तर हजार सौ रुपये दिए जाएंगे। अब हम जानेंगे इस भर्ती के लिए उम्मीदवारों के उम्र सीमा के बारे में। तो बता दें कि उम्मीदवारों की न्यूनतम उम्र 18 वर्ष तो वहीं अधिकतम उम्र 23 वर्ष होनी चाहिए। ध्यान रहे कि उम्मीदवारों का जन्म 2 जनवरी वर्ष 2001 से पहले ना हुआ हो, ना ही 1 जनवरी 2006 के बाद जन्म हुआ हो। हालांकि आरक्षित वर्ग से आने वाले उम्मीदवारों को अधिकतम उम्र सीमा में छूट दिए गए हैं। आइए अब जानते हैं उम्मीदवारों के चयन प्रक्रिया के बारे में। तो इस भर्ती के लिए उम्मीदवारों से सबसे पहले कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट लिए जाएंगे। यह परीक्षा एक घंटे की होगी, जिसमें ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछे जाएंगे। उसके बाद उम्मीदवारों के फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट और फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट लिए जाएंगे। शारीरिक मानक की यह परीक्षा तभी होगी जब उम्मीदवार कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट पास करेंगे। उसके बाद जो उम्मीदवार शारीरिक मानक की परीक्षा में भी उत्तीर्ण हो चुके हैं, उनका मेडिकल टेस्ट और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन टेस्ट होगा। उसके बाद उम्मीदवारों का चयन किया जाएगा। आइए आखिरी में अब हम जानते हैं इस आवेदन प्रक्रिया के बारे में। तो जो उम्मीदवार इस पद के लिए आवेदन करने की इच्छा रख रहे हैं, उन्हें सबसे पहले इसके आधिकारिक website ssc.nic.in पर जाना होगा। लेकिन आवेदन करने से पहले इसके नोटिफिकेशन को जरूर पढ़ लें। उसके बाद इस पद से संबंधित लिंक आपको इसके आधिकारिक वेबसाइट पर दिखेगा। इस पर क्लिक करते ही आपसे कुछ डिटेल्स मांगे जाएंगे। यहाँ आप अपने रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया पूरी करें। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको आपके आवेदन फॉर्म मिलेंगे, इसे फिल करें। मांगे गए सभी दस्तावेजों को अपलोड करें। आपके आवेदन की प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। आज के लिए फिलहाल इतना ही। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।